आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पर, the Himalayan study YouTube channel पर। और आज की डेट है तेरह अप्रैल और आज के समाचार पत्र की महत्वपूर्ण सूचनाएँ हैं। यूपी ट्रिपल एस सी BDO भर्ती 2022 जल्द इसका विज्ञापन आने वाला है और इसमें पदों की संख्या है 2142 और बीएड प्रवेश परीक्षा तिथि में बदलाव हो सकता है। और इसके बाद सूचना होगी वीडियो में UP triple S C JE exam 16 अप्रैल को होगा और इस परीक्षा में बदलाव कर दिया गया है। और यूपी ट्रिपल एस सी दो हज़ार बाईस तीन हज़ार पदों पर भर्ती का विज्ञापन आने वाला है। और इसके बाद सूचना होगी वीडियो में REET 2022 नई परीक्षा तिथि घोषित हुई है। और जो लोग नए हों हमारे इस चैनल पर, वह सब्सक्राइब ज़रूर कर लें हमारे इस चैनल को और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारियाँ हमारे इस चैनल के माध्यम से मिलती रहें। तो पहली सूचना है यूपी ट्रिपल एस सी BDO भर्ती 2022 और आज के समाचार पत्रों के माध्यम से जानकारी मिल पाई है कि ग्राम विकास अधिकारी के 2142 पदों पर भर्ती होने जा रही है, यानी कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यानी कि यूपी ट्रिपल एस सी की ओर से ग्राम पंचायत अधिकारी के यानी कि 2142 पदों को भरने की प्रक्रिया जल्द शुरू होगी। तो ये आज के समाचार पत्रों में सूचना छपी हुई है। तो इसी के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी आई है और आप लोग हमारे इस चैनल को लाइक करना ना भूलें। तो देख सकते हैं आप, ये देश में ग्राम विकास अधिकारी के खाली पद चल रहे हैं और टोटल पद हैं 2142 पदों को भरने की प्रक्रिया जल्द शुरू होने वाली है। ग्राम विकास विभाग इन पदों को भरने के लिए अधियाचन तैयार कर अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को भेजने जा रहा है। इसके अलावा ग्रामीण आजीविका मिशन में आउटसोर्सिंग के माध्यम से 3000 क्लस्टर मैनेजर और अन्य कर्मियों की नियुक्ति की जाएगी, यानी कि यूपी ट्रिपल एस सी के अंदर दो वैकेंसी जारी होंगी आपकी आगे चल के। और पहली सूचना थी इसमें बीडीओ की भर्ती और इसी में दे रखा है कि क्लस्टर मैनेजर की भर्ती होने जा रही है 3000 पदों पर। और आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप में शेयर कर दें ताकि सभी को ये जानकारियाँ मिल जाएं। तो इसके बाद हम देखते हैं आगे महत्वपूर्ण सूचना।
तो इसमें दे रखा है सरकार द्वारा सरकारी विभागों में रिक्त पड़े पदों को भरने की योजना के तहत ग्राम विकास विभाग ने ग्रामीण क्षेत्रों के विकास और रोजगार सृजन से जुड़े पदों को भरने पर ध्यान केंद्रित किया है। यानी कि जैसा कि सरकार की मुहिम है, उत्तर प्रदेश सरकार की, और नई सरकार ये दोबारा बनी है, मतलब दोबारा कार्यकाल के लिए, तो इन्होंने प्रक्रिया तेज कर दी है सभी विभागों में। इस समय खाली पदों के लिए ब्यौरा जुटाया जा रहा है। जल्द ही आपको उत्तर प्रदेश में बम्पर भर्तियाँ देखने को मिलेंगी, तो अपनी तैयारी आप लोग करते रहें। तो इसके बाद सूचना है UP triple S C JE exam, यानी कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने सम्मिलित अवर अभियंता संगणक व फायरमैन के चौदह सौ सतहत्तर पद पर भर्ती के लिए 16 अप्रैल को होने वाली परीक्षा में धांधली रोकने के लिए सभी वर्ग के प्रश्न एक ही सेट में देने का फैसला किया है। ये इसमें एक बदलाव देखने को मिला है पहली बार, यानी कि एक ही प्रश्न पत्र में आपके सभी क्वेश्चन शामिल होंगे। यानी कि ये परीक्षा आपकी 16 अप्रैल को उत्तर प्रदेश में आयोजित होने जा रही है। सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और एजी के साथ अन्य वर्ग का प्रश्न पत्र एक ही सेट होगा इसका। और आयोग का मानना है कि इससे नकल की संभावना ना के बराबर हो जाएगी और परीक्षार्थी अपने विकल्प के आधार पर प्रश्नों के उत्तर दे सकेंगे। तो आगे हम देखते हैं इसमें, तो देख सकते हैं आप ये कि उत्तर प्रदेश में 16 अप्रैल को प्रदेश के 8 जिलों में, जिनमें हैं बरेली, आगरा, मेरठ, गोरखपुर, वाराणसी, प्रयागराज, लखनऊ, कानपुर, इन सभी नगरों में इस परीक्षा का आयोजन होने जा रहा है। जेई के लिए अलग-अलग वर्ग के लिए 19 लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। आवेदन के समय अभ्यर्थियों ने वर्गवार विकल्प नहीं लिया है, इसलिए आयोग ने एक ही सेट में प्रश्न पत्र देने का फैसला किया है। तो ये परीक्षा आपकी यूपी ट्रिपल एस सी की ओर से 16 अप्रैल को प्रारंभ होगी और एक ही परीक्षा होगी आपकी ये, जो कि मीडिया के माध्यम से जानकारी दी गई है। हम बात करते हैं REET 2022 ऑनलाइन फॉर्म की। जैसा कि आपको हमने पिछली वीडियो में बता दिया था कि REET के एग्ज़ाम जो ऑनलाइन होने जा रहे हैं, यानी कि 18 अप्रैल 2022 से, और इसकी लास्ट डेट 18 मई 2022 है।
तो इसकी परीक्षा तिथि आपको पता होनी चाहिए कि कब इसकी परीक्षा का आयोजन होने जा रहा है, क्योंकि पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था कि जुलाई में परीक्षा होगी, लेकिन हमने आपको डेट नहीं बताई थी, जो कि आज मीडिया के माध्यम से जानकारी मिली है कि REET की परीक्षा 23 और 24 जुलाई 2022 को आयोजित होगी। यानी कि माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि अजमेर के द्वारा ये परीक्षा का आयोजन होगा 23 और 24 जुलाई 2022 को। तो अपनी तैयारी आप लोग जम के करें, क्योंकि पिछली बार ये परीक्षा जो है राज्य सरकार को स्थगित करनी पड़ी थी। अब ये नई भर्ती प्रक्रिया नई सिरे से प्रारंभ होने जा रही है। तो आगे हम देखते हैं, इसके बाद सूचना है। तो देखिए, उन अभ्यर्थियों के लिए सूचना है जो लोग तैयारी कर रहे हैं उत्तर प्रदेश में बीएड एंट्रेंस के लिए। जैसा कि हमने आपको पिछली वीडियो में बता दिया था कि इस बार एमजेपी रोहिलखंड यूनिवर्सिटी बीएड प्रवेश परीक्षा का आयोजन कराने जा रहे हैं उत्तर प्रदेश में, और इसके लिए 18 अप्रैल से ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ होंगे। तो देखिए, इसमें लिखा है कि शासन में रखा परीक्षा कार्यक्रम बदलाव की अनुमति भी मांगी, यानी कि ये चाहते हैं कि डेट को आगे बढ़ा दिया जाए। जो ऑनलाइन आवेदन आप करेंगे 18 अप्रैल से बताया गया था, और इस डेट को आगे बढ़ाया जाए। और इसमें दे रखा है बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा की आवेदन प्रक्रिया बढ़ सकती है आगे। तो इसके लिए इन्होंने कहा है कि कोई टेक्निकल समस्या या और भी अन्य जो समस्या है उसको दूर करने का पहले ही प्रयास कर लेंगे ताकि अभ्यर्थियों के सामने कोई दिक्कत ना आए। लेकिन फ़िलहाल डेट आगे अभी नहीं बढ़ी है, ठीक है। जैसे ही डेट आएगी या फिर कुछ बात होगी आपको इसी चैनल के माध्यम से वीडियो बनाकर आपको जानकारी दे दी जाएगी। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।